Back to Vikram tutorial. रसायन शास्त्र के पहले भाग भाग में आप सभी का स्वागत करते हैं। हम लेके आए हैं क्वेश्चन फ़र्स्ट चैप्टर का। तो पहला है, डैश में मिश्रण अधिक तीव्रता से होता है तो होगा गैसों में। निम्नलिखित में किसके अणुओं के बीच आकर्षण बल अधिकतम होता है तो ये होगा ठोस में। तो सभी को आप दो तीन बार रिवीजन ज़रूर कीजिएगा ताकि आपको याद हो जाए। आप अपना जो है प्लेबैक स्पीड जो है वो बढ़ा दीजिएगा डेढ़ गुना, ताकि आप स्पीड में आप देख पाएँगे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, पदार्थ के संदर्भ में निम्न में कौन सा कथन सही नहीं है? तो पदार्थ के कणों के बीच कोई आकर्षण बल नहीं होता, ये बिल्कुल गलत है, जबकि पदार्थों के कणों के बीच में आकर्षण बल होता है और बाकी सभी सही है। तो ये भी आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। यदि अमोनिया अनुपात गैस तो कपूर अनुपात क्या होगा? तो कपूर होता है ठोस। मिश्रण प्रकृति में क्या होता है? तो मिश्रण प्रकृति में होता है समांगी और विषमांगी दोनों होता है, क्योंकि समांगी मिश्रण को विलयन कहते हैं, विषमांगी मिश्रण को कोलाइड कहते हैं। निम्नलिखित में कौन सा विषमांगी मिश्रण है? तो ये हो जाएगा दूध। दूध जो होता है कोलाइड होता है, और बाकी पीतल, वायु, पानी में चीनी का घोल, ये सभी होता है समांगी मिश्रण। सामान्यतः पदार्थों की भौतिक अवस्था में शामिल नहीं है, तो ये कौन शामिल नहीं है? तो यह कोलाइड। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में कौन सा कथन गलत है? तो पदार्थ के कण स्थिर अवस्था में होते हैं, बिल्कुल नहीं, पदार्थ के कण गति अवस्था में होते हैं। कहीं कम करता है, जैसे ठोस में कम होते हैं, गैस में थोड़ा ज्यादा होता है। डैश एक शुद्ध पदार्थ है, तो डैश जो है मीथेन एक शुद्ध पदार्थ है। जितने भी तत्व और यौगिक होते हैं वे शुद्ध पदार्थ माने जाते हैं। हवा एक डैश है, हवा एक आपका होता है दो तत्वों और यौगिकों का मिश्रण, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे तत्व होते हैं, जैसे ऑक्सीजन होता है, ये सभी होते हैं। आगे बढ़ते हैं, विज्ञान में कौन सा नियम मिश्रण के गुणों का पालन नहीं करता है? तो ये होगा ऑप्शन नंबर डी, इसकी संरचना तय है, ठीक है, बाकी सभी ये आपका पालन करता है, ध्यान रखिएगा। शक्कर के घोल में शक्कर डैश है, तो ये हो जाएगा घुला हुआ पदार्थ, ऑप्शन नंबर बी। डैश एक यौगिक नहीं है, तो डैश एक यौगिक नहीं है, तो लेड एक यौगिक नहीं, लेड एक तत्व होता है। इनमें से कौन सा रासायनिक परिवर्तन नहीं है? तो अम्लीकृत जल का विद्युत अपघटन, ये रासायनिक परिवर्तन नहीं है। ईंधन का दहन और ये सब जितना भी है वो रासायनिक परिवर्तन है। इनमें कौन सा एक रासायनिक परिवर्तन है? तो ये हो जाएगा मख, मखपन का खट्टा होना, ये रासायनिक परिवर्तन है, ठीक है, बाकी सभी भौतिक परिवर्तन है। लोहे में जंग लगना, यह किसका सामान्य उदाहरण है? तो ये हो जाएगा रासायनिक परिवर्तन, और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मैं बता भी दूँगा जो इंपॉर्टेंट होगा। रेत और चीनी का मिश्रण विजातीय मिश्रण होता है, ठीक है, विजातीय मिश्रण, सजातीय मिश्रण नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा भौतिक परिवर्तन नहीं है? तो ठो आपका हो जाएगा पदार्थों का किण्वन रासायनिक परिवर्तन है। इनमें से कौन रासायनिक परिवर्तन का एक उदाहरण है? तो निष्क्रियकरण जो है वो रासायनिक परिवर्तन है, बाकी सभी भौतिक परिवर्तन, ऊर्ध्वपातन, क्रिस्टलीकरण, आसमान सभी भौतिक परिवर्तन है। आपका डैश एक रासायनिक परिवर्तन नहीं है, तो एक आइस क्यूब का पिघलना, आप एक आइस क्यूब पिघलाइए फिर आपका जल बन जाएगा, जल से फिर आप आइस क्यूब भी बना सकते हैं। निम्नलिखित में कौन सा एक भौतिक परिवर्तन है? तो पानी का बर्फ में परिवर्तन भौतिक परिवर्तन है। क्वेश्चन नंबर 26 जो दिख रहा है इनमें से क्वेश्चन नंबर छब्बीस देख रहे हैं, निम्न कौन सा रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण नहीं है? तो इसका आंसर होगा जल का जलवाष्प में परिवर्तन। तो वीडियो को रेगुलर देखिएगा क्योंकि हम लगातार फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी तीनों लाएँगे और सभी क्वेश्चन को एकदम चैप्टर वाइज लेके आएँगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, निम्नलिखित में कौन सा विकल्प रासायनिक परिवर्तन है? तो दूध का दही में परिवर्तित होना ये क्या है? रासायनिक परिवर्तन है। उस प्रक्रिया का नाम क्या है जिसमें गैस सीधे ही ठोस में परिवर्तित हो जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये है आपका ऑप्शन नंबर बी डिपोजिशन, ठीक है। गैस सीधे ही ठोस में परिवर्तित, लेकिन जान लीजिए आपका जो ऊर्ध्वपातन होता है वही कहलाता है। ऊर्ध्वपातन को ही क्या कहते हैं, क्या कहते हैं आपका डिपोजिशन कि सब्लिमेशन। सब्लिमेशन का मतलब ऊर्ध्वपातन, लेकिन यहाँ पे ठोस वस्तु में परिवर्तन, गैस सीधे ठोस में तो होता सब्लिमेशन, ऊर्ध्वपातन। अब हिंदी क्या होगा, इंग्लिश क्या होगा, आप लोग देखेंगे। निम्नलिखित में कौन सा अवलोकन हमें यह निर्धारित करने में मदद करता है कि रासायनिक अभिक्रिया हुई है या नहीं? तो ये सभी विकल्प। निम्नलिखित में कौन सा एक भौतिक परिवर्तन है? तो ये हो जाएगा बर्फ का पिघलना एक भौतिक परिवर्तन है। निश्चित अनुपात के नियम के अनुसार क्या होगा? रासायनिक पदार्थ तत्व हमेशा द्रव्यमान के निश्चित अनुपात में मौजूद होते हैं। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में किस नियम के अनुसार दिए गए रासायनिक पदार्थ में हमेशा वही समान तत्व होते हैं जो वजन से एक निश्चित अनुपात में संयुक्त होते हैं? तो ये हो जाएगा स्थिर अनुपात का नियम। कार्बन डाइऑक्साइड के सभी नमूनों में तीन अनुपात आठ के द्रव्यमान के अनुपात में कार्बन और ऑक्सीजन होती है। यह डैश के नियम के साथ सहमति में है। तो यह है लगातार नियम, लगातार समानुपात, ये याद रखिएगा। लगातार अनुपात मतलब गुणित अनुपात, ध्यान रखिए ना। तो आगे बढ़ते हैं, द्रव के ठोस में परिवर्तन की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो इसका हो जाएगा हिमीकरण। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतीस में, निम्नलिखित में वैज्ञानिकों में किसने स्थिर अनुपात के नियम को प्रतिपादन किया? तो हो जाएगा जोसेफ प्राउस्ट, ध्यान दीजिएगा। निश्चित अनुपात का नियम किसके द्वारा दिया गया था? तो ये हो जाएगा जोसेफ एल प्राउस्ट। निम्नलिखित में कौन सा कारक वाष्पीकरण की दर को कम करता है? तो ये हो जाएगा बी नमी। डैश एक सतह की घटना है, तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी भाप। भाप एक सतह की घटना है। तरल अवस्था से गैस अवस्था में परिवर्तन को क्या कहा जाता है? तो वाष्पीकरण। सितारों में प्लाज्मा बनने का क्या कारण है? तो उच्च तापमान। और भी चीजें हम दिखा देंगे, बाकी आप लोग ध्यान रखिएगा कि रेगुलर वीडियो को जरूर देखिएगा। आज मेरा सर्दी हो गया है थोड़ा सा, उतना अच्छा बोल नहीं पा रहे हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं भौतिक परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन। CO2 से सूखी बर्फ बनना, भौतिक परिवर्तन मक्खन का खट्टा होना, रासायनिक परिवर्तन मोमबत्ती का पिघलना, भौतिक परिवर्तन मोमबत्ती का जलना, रासायनिक परिवर्तन बर्फ पानी से बर्फ का बनना, भौतिक परिवर्तन अगरबत्ती का जलना, रासायनिक परिवर्तन पानी का वाष्प बनना, भौतिक परिवर्तन अगरबत्ती खाने का पचना आपका हो जाएगा रासायनिक परिवर्तन, चीनी या नमक के पानी से मिश्रण ये हो जाएगा भौतिक परिवर्तन। ये सभी है, आप देख सकते हैं।
दूध से दही का बढ़ना रासायनिक परिवर्तन, लोहे पर जंग लगना रासायनिक परिवर्तन, सोडियम को पानी में डालना रासायनिक परिवर्तन, लोहे का चुंबकीकरण भौतिक परिवर्तन, पदार्थों का किण्वन रासायनिक परिवर्तन। उसके बाद ये वाला जरूर याद रखिएगा कि एक परमाणु परमाणु की संख्या, एक अणु में परमाणु की संख्या, आर्गन एक, हीलियम एक, आयरन एक, हाइड्रोजन दो, क्लोरीन दो, जल तीन, अमोनिया चार, फॉर्मूला से होता है एन एच थ्री तो हाइड्रोजन का तीन और एक नाइट्रोजन का, सल्फर का एट, एस एट होता है फॉर्मूला, जल में एच टू होता है इसलिए तीन, तो इस तरह से याद रखिएगा, ठीक है, निकाल सकते हैं आप। तो आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइए, और क्या सुधार चाहिए और किस तरह का वीडियो चाहिए आप लोग कमेंट करके बताइए, ताकि आपको ग्रुप डी में कोई भी दिक्कत ना होने हो पाए।